हलो बंट्स मैं हूँ कोरोक मर्क तरस तो आज की स्टूडिय में हम बात करने वाल है कि भी हमको computer system लेना चाहिए या laptop लेना चाहिए क्योंकि बहुत सालोग ने मुझसे से comment box के लिए भर भर के ये सवाल किया है कि यार मैं computer system ले लूँ या laptop ले लूँ तो आज के इस टूडिय में हम इसी के बारे बात करने वाल हूँ क्योंकि बहुत सालोग ऐसे हैं जो सिर्फ game खेलने के लिए laptop या PC लेना चाहते हैं बहुत सालोग ऐसे हैं जो सर्फ movie देखने के लिए laptop या PC लेना चाहते हैं और बहुत सालोग ऐसे भी हैं जो सारे काम करने के laptop या PC लेना चाहते हैं तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आपके लिए एक better option कौन सा है तो बहुत सारे differences मैं आपको बताऊंगा कि यार comfortable के मामले में कौन सा better option है budget के मामले में और बहुत सारी चीजा आपको देखने को यहां में मिलेगी बहुत सारी चीजा आपको समझने को मिलेगी तो इदे आप जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को सुरू से लाज तक का देखते रही क्योंकि आज के इस वीडियो में हम इसी के बारे हम बात करने वाले हैं और इस वीडियो को देखने के बाद आपकी जो डाउट हैं वो क्लियर हो जाएंगे कि बहुत यह कंप्टाप में और लेप्टाप में क्या अंतर हैं और आपके लिए एक बेटर आप्शन कौन सा है तो चलिए देखते हैं तो दोस्ती यहाँ पे सबसे पहले हम आपको बता देता हूँ कि लेप्टाप और कम्utes दोनों भी एक बेटर आप्शन होते हैं कई मामले में यह थोड़ी सी प्लस मैस हो सकते हैं यदि इन में से कोई भी मामलों में यह प्लस मामलों हो सकते हैं तो सबसे पहले हम बात करते हैं comfortable के मामले में तो comfortable के मामले में यदि आप comfortable आपको चाहिए तो laptop एक video option हो सकता है क्योंकि आप laptop को कहीं पे भी आसानी से ले जा सकते हैं मामलों आप traveling कर रहे हो आप अपने घार जाते हो डेली इदर उदर जाते हो और वहाँ पे भी computer आप open करना चाहते हो तो computer system को आप वहाँ पे नहीं ले जा सकते हैं तो laptop आपके लिए एक better option हो सकता है अब ऐसे में बात करें तो LED यानि आप यदि laptop लेता हो तो वहाँ पे LED आपको inbuilt मिलती है लेकिन यदि आप computer system लेते हैं तो वहाँ पे आपको LED इन बिल्ड नहीं मिलती है वहाँ पे आपको अलग से लेना पड़ता है साथी यहाँ पे बात करें यदि sound के बारे में तो यहाँ पे यदि आप laptop लेते हैं तो यहाँ पे sound आपको inbuilt मिल जाता है लेकिन यदि आप computer system लेते हैं तो यहाँ पे आपको sound अलग से purchase करना पड़ता है वहाँ पे लगाना पड़ता है तो यह भी एक थोड़ी सी माइनस हो सकता है computer system के लिए दूसरी चीज़ बात करें देखो कई बार ऐसा होता है कि हम laptop यूज कर रहे होते हैं और power cut हो जाता है light goal हो जाती है light चली जाती है तो वहाँ पे कोई problem नहीं होती है क्यों कोई laptop में battery अंदर से inbuilt होती है लेकिन यदि आप यहीं पे बात करें PC computer system में तो यदि light या power cut हो जाए तो यहाँ पे बहुत बड़ी problem हो सकती है जो भी आप काम कर रहे हो वो सारा काम आपका बरवाद हो जाएगा तो यहाँ पे आपको एक UPS भी खरीदना पड़ेगा यदि आप computer system लेते हैं UPS का मतलब यह होता है कि जब भी आप UPS अपने computer system के साथ यूज करते हैं तो जब भी आपका power cut हो जाएगा तो वहाँ पे 10-15 minute फिर भी आपका computer system हो चलता रहेगा जिससे आपका जो काम है वो आप जल्दी से जल्दी save कर लेंगे और आप अपने computer system को switch off कर लेंगे लेकिन यहीं पे यहीं आप laptop के साथ हैं तो laptop में भी यह battery इंबिल्ड होती है और UPS भी इंबिल्ड होता है जिसके current से यहीं आपका light power cut भी हो जाता है तो कोई problem नहीं होगी और आप अपने काम को अच्छे तरीके से कर पाएंगे तो यह भी एक plus point हो सकता है laptop के लिए और minus point ह सकता है computer system के लिए अब बात करें यहां पे देखो wifi की तो laptop में wifi इंबिल्ड होता है लेकिन यदि आप computer system की बात करें तो वहां पे wifi इंबिल्ड नहीं होता तो wifi card को आपको लगवाना पड़ता है तो यहीं थोड़ी सी अंदर थे अब एक चीच में आपको बात करूं powerful के बा हूं तो मैं HitFilm Express Unity और बहुत सारे software को run करता हूं तो जब मैं Unity यूज करता हूं laptop hang माने लगता है और PC computer system जो है वो hang नहीं मारता तो कहीं न कहीं powerful के मावल में बात करें तो computer system एक better option होता है तो मैं आपको बता दूँ यदि आप movie देखना चाहते हैं यदि आप छोटा मोटा क जिसमें 8GB RAM है लेकिन वहाँ पे फिर भी यदि मैं Unity और HitFilm Express जो video editing software है उसको जब मैं सांत में यूज करता हूं तो कई बार वो hang करने लगता है लेकिन 4GB RAM जिसमें है computer system में उसमें मैं ये दोनों को run कराता हूं तो भी वो hang नहीं मरता तो कहीं न कहीं powerful ज्यादा होता है laptop से आप के लिए computer system तो ये आपके लिए computer system में एक बटर उप्सन होगा लेकिन आप छोटे-मोटे काम करने के लिए ये आप computer system या laptop लेना चाहते है तो आपके लिए laptop उचीत option हो सकते है अब यदि बात करें कि ये आपके पास जगह कम है तो laptop एक बटर option हो सकते है क्योंकि computer system को या रखने के लिए थोड़ी सी स्पेस चाहिए, अब यदि एक चीज और बात करें कि कहीं पे मालोग मेरे साथ क्या होता है कि मैं कभी बेड में सो के लिप्टॉप यूज कर रहा हूँ, तो यदि आप बेड में या फिर कहीं गार्डन में जा रहे हो, कहीं पे भी को नहीं ले जा सकते हैं, तो यह प्लस माइनिस हो सकते हैं, तो आपको क्या काम है, गेम के लिए लेना चाहते हो, या फिर हैवी स्टॉप यूज करने के लिए लेना चाहते हो, या बहुत सारे काम करने के लिए लेना चाहते हो, या सिर्फ मोबी देखने के लिए लेना चा लेकिन PC सिस्टम के साथ कि आप कम बजट में बहुत अच्छा काम यहां पे कर सकते हो वो हैंग भी नहीं मारेगा लेकिन यही बस एक सिंपल सी चीज है कि आपको एक जगह पे इसको रखना पड़ेगा और यहीं आपको नेटवर्किंग का नॉलेज है तभी आप PC लो क्योंक करने में और बहुत सरी प्रवल्म आपको हो सकती है तो आई होप यह सारी चीज है आपको पता चल गए होगी क्या क्या डिफरेंसे हैं इन दोनों के बीच में तो आपके लिए एक वीडियो आपको पसंद आई होगी तो यह आपको यह वीडियो पसंद है तो प्लिज़ कर दीजे चैनल को भी जरू सब्सक्राइब करें और मन में कोई भी सवाल या सुझाओ हो तो हमें कमेंट उप करके जरू बताएं साथ ही यह वीडियो आपको कैसी लगी है यह वी आपको जरू बताना थैंक यू सो मच मिलते हैं अगले वीडियो में तो तक लिए चेहन बं कर दो